आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी होटल रेस्टोरेंट स्टाइल सामबर बनाने की रेसिपी सामबर को ना हम इडली, डोसा या फिर वड़े के साथ खाते हैं यह बहुत ही टेस्टी लगता है तो आज हम इसे बहुत आसान तरीके से घर में बनाएंगे सबसे पहले मैंने एक कप अरहर दाल लिया है जिसे तूर दाल भी बोला जाता है इसे अच्छे से धोकर 20-25 मिनट के लिए पाने में भिगो दिया था और अब इसे मैंने कुकर में डाल दिया साथ ही नमक और हल्दी डाल दी और एक चमज खी डाल दिया अब इसमें 2 कप पानी डालेंगे और कोकर कढ़कन बंद करेंगे मीडियम फ्लेम पर इसमें 3 सीटी लगाएंगे फिर प्रेशर खतम होने के बाद कोकर को ओपन करेंगे जब तक कोकर में सीटी आ रही है हम यहाँ पर अपनी सबचिया त्यार कर लेते हैं गैस पर एक कड़ाई रखें जिसमें 2 चमच तेल डालें तेल की गर्मोनी के बाद आदा चमच राई और आदा चमच जीर डाल दें एक चोथाई चमच इसमें हींग डाल दें एक चोथाई चमच मेथी दाने डाल दें आदा चमच मैंने grated लेसून डाल दिया है और आदा चमच grated अधरक डाल दिया है साथ में डाल दें आर-दस कड़ी पत्ते अब आप सभी चीजों को ना medium flame पर थोड़ा सा भून लें थोड़ा सा लहसुन अद्रक डालने से न सामभर का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है इसे भूनने के बाद अब यहाँ पर मैंने कुछ सबजिया ली है एक बड़े साइज के प्यास को लंबाई में पतला पतला कट करके लिए है एक कप मैंने लौकी ली है एक कप लंबाई में कट करके डालिएगा यह इस तरह सामभर में अच्छा लगता है अब आदा चमच हल्दी पाउडर डाला है एक चमच कश्मेरी लाल मिच पाउडर नमक डाल दें नमक ध्यान से डालें दाल को बालते समय भी नमक डाल चुके हैं अब मैंने इसमें दो चमच भर करके रखें वह भी डाल देंगे देखिए यह जो सामर है ना इस तरीके से आप सब्जीयों को अलग से मसाले के साथ भून कर बनाएंगे ना तो बहुत ही डेस्टी बनेगा उच्छ लोग क्या करते हैं डाल के साथ में सारी सब्जिया डाल देते हैं जिससे सामर में वह वा डाल देंगे पानी तो यहां पर मैंने इसमें दो कप पानी डाल दिया है बहुत अच्छे से इसे हमें मिक्स कर देना है और अब ना हम इसे ठक कर मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे अब लगभग 80 से 90 परसेंट तक हमें सब्जियों को ऐसे ही कोप कर लेना है अब थोड़ी द ना सामबर बहुत ही टेस्टी बनेगा लेकिन ध्यान रखिए सारी सबजियों मैश नहीं करेंगे कुछ सबजियों खड़ी खड़ी सी भी रहनी चाहिए तब ही सामबर अच्छा लगता है तो बस इस स्टेप के बाद अब आपको क्या करना है जो आपने डाल कुकर में उब इसक्ति माल कर सकते हैं लेकिन डाल को मिक्सी के जार में डाल कर ब्लेंड मत कीजेगा तब वह पूरी तरह घुट जाती है हलके हलके से दाने से भी डाल के रहने चाहिए यह देखिए एकदम परफेक्टली मैंने इसको मैश गया है अब देखिए सबजिया तो हमारे को जाता है तो उसका टेस्ट अलगी होता है दाल डालने के बाद आदा चमच के करीब गुड़ डाल दिया है और यहां मैंने वन फोर्थ कप इमली का पल्प डाल दिया है बहुत अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे सामर बनाते समय इसमें थोड़ा सक गुड़ और इमली का पल इसमें थोड़ा पानी डाल दें पानी आप गरम डाल दीजे बहुत अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे अब सामर को थोड़ी देर के लिए उबलने देंगे तो आप इसे ठक कर लगपक 5-7 मिनट के लिए उबाल लीजे मीडियम फ्लेम पर तो इसे ठक दिया है अब ना सामर को पकते हुए 7 मिनट के करीब हो गए हैं तो ये देखिए एक्टम परफेक्ट कंसिस्टेंसी का सामर तयार है ना जादा पतला है और ना ही जादा गाड़ा बहुत पतला सामर भी नहीं अच्छा लगता और बहुत गाड़ा नहीं इस तरह का सामर एक्टम परफेक्ट लग और उसके बार, आप इसमें डॉल दिजिये यहाँ पर आधा Liग को तोड़के डाल दिया है अब न, इनेंहें हलका सा भून लेंगे, गैस का फ्लेम मैंने off करत यहाई, कीजी काफी गरम हो चुका था आदा चमब जिसमें कश्मेरी लाल मिर्श पाउडर डाल दें बस तड़का है तयार और इसे डाल देंगे हमारी सामबर के अंदर अब ये बहुत ही टेस्टी ट्रेडिशनल सामबर रेसिपी है तयार इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डालें बहुत अच्छे से मिक्स कर दें और कॉमेंट करके बताएं या आपको कैसा लगा